हेलो बच्चों, welcome to Majestic Physics. आज हम लोग Physics का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, मतलब Physics में आप जब भी स्टडी करो तो ये टॉपिक की ज़रूरत आपको हमेशा लगती है, जो है Vectors. कुछ बुक्स में उसको मैथमेटिकल मेथड्स चैप्टर में दिया है या फिर उसको Mathematics इन Physics ऐसे भी बोलते हैं। कुछ बुक्स में सिर्फ डायरेक्ट स्केलर Vectors करके दिया है। ओके, तो Vectors होते क्या है? तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे फिजिकल क्वांटिटी। फिजिकल क्वांटिटी हमें पता है, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी अगर हमें एक्सप्रेस करनी हो, हमें डिफाइन करनी हो, ओके, तो उसको हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है मैग्नीट्यूड की। सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है मैग्नीट्यूड की, और उसके बाद में ज़रूरत पड़ती है यूनिट की, राइट। मान लो अभी माँ ने हमें बताया शाम को सब्जी बनानी है, आलू की सब्जी बनानी, जाओ आलू लेके आओ। तो हम लोग आलू वाले अंकल के पास गए, तो वहाँ पे क्या बोलेंगे, अंकल एक किलो आलू देना, एक किलोग्राम आलू देना, मतलब वहाँ पे एक किलोग्राम, ओके, एक क्या हुआ मैग्नीट्यूड, या फिर हम लोग उसको बोलते हैं वैल्यू, ओके, न्यूमेरिकल वैल्यू। और एक होता है यूनिट। यूनिट मतलब जो बताएगा कि कितना है। एक ग्राम बोलेगा तो देगा, पागल हो गए क्या, एक ग्राम आलू आता है क्या? ओके, वही हम लोग वही हम लोग क्या करें, ज्वेलरी की दुकान में गए, ओके, वहाँ पे बोलेंगे एक, वो क्या बोलेंगे, एक किलो, एक किलो सोना, क्या करोगे इतना सोना लेके, हाँ? तो वहाँ पे क्या करें, एक ग्राम, या फिर हम्म, हम लोग वहाँ पे क्या करते हैं, टेन ग्राम। वहाँ पे क्या होता है, मतलब दोनों जगह पे मास ही मेजर कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पे क्या होता है, एक होता है मैग्नीट्यूड, एक होता है यूनिट। और अभी तो ऐसा होता नहीं कि अंकल एक किलो आलू दो, ऊपर के डायरेक्शन में दो, ऐसा होगा, या फिर लेफ्ट साइड में दो, राइट साइड में दो, ऐसा होता है नहीं, राइट। तो वहाँ पे डायरेक्शन की कोई ज़रूरत नहीं, यहाँ पे बता दिया कि एक किलोग्राम इनफ है, वहाँ पे डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है। मतलब उसकी वैल्यू और उसका यूनिट वहाँ पे कंप्लीटली वहाँ पे डिफाइन कर रहा है, कंप्लीटली वहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रहा है, वहाँ पे कोई भी इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन नहीं है। तो उन क्वांटिटीज़ को बोलते हैं हम लोग स्केलर। ओके, अभी वेक्टर की जरूरत, वेक्टर क्या होता है या फिर वेक्टर की ज़रूरत क्या होती है, हम लोग देखेंगे। ये मान लो <coughs> हम लोग जा रहे, हमारी पार्ट एक शादी में जाना है हमें, वहाँ पे शादी की पार्टी है, और एक चौराहे पे हम लोग किसी ने हमें किसी ने हमने किसी को पूछा कि अंकल पीके हॉल कहाँ पे है। ओके, हम लोग यहाँ से आए, यहाँ पे रुके, ओके, यहाँ पे पीके हॉल है, ओके, यहाँ पे पीके हॉल है, रास्ते में नहीं, थोड़ा सा साइड में होगा, ओके। तो यहाँ पे हमने एक अंकल को पूछा, अंकल पीके हॉल कहाँ पे? तो क्योंकि भूख लगी है शादी में जाके जल्दी खाना खाना है, राइट। तो हम लोग क्या करेंगे, उन्होंने बोला कि एक किलोमीटर एक किलोमीटर दूर जाना है। तो हमने क्या किया, यहाँ से सीधा एक किलोमीटर चले, हमने पूछ, ओके। उसके बाद में यहाँ एक्चुअली होता है यहाँ पे एक किलोमीटर, ओके, यहाँ पे था, यहाँ पे था वो वन किलोमीटर। तो हमने पीछे पूछा फिर से अंकल को, अंकल मुझे पीके हॉल में जाना है। वो क्या बोलेंगे, बेटा दो किलोमीटर। हम्म तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से और पीछे जाएंगे दो किलोमीटर इस साइड में। उन्होंने क्या बोला कि उल्टा जाओ, उन्होंने बोला कि उल्टा जाओ। ओके, तो हम लोग उल्टा चले गए, राइट। तो अभी क्या हुआ, डायरेक्शन तो वहाँ पे मिल गई लेकिन गलत मिल गई। अभी हम लोग फिर से यहाँ पे जाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दो किलोमीटर ट्रैवल करना पड़ेगा। मतलब हमें यहाँ से क्या हो, क्या हो गए हम लोग, हमने पता पूछा ही नहीं, हम लोग हमने सोचा ही नहीं कि यहाँ से अंकल इस साइड में जाना, अगर पहले उन्होंने डायरेक्शन बता दी होती या फिर हमने पूछ ली होती तो हम लोग यहाँ पे पहुँच जाते। तो यहाँ पे सिर्फ एक किलोमीटर या फिर दो किलोमीटर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं है, यहाँ पे वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कब होगी वो, जब वो एक किलोमीटर इस साइड में जाओ, ओके, दो किलोमीटर ऐसे नहीं जाना बेटा, एक किलोमीटर आगे जाना है फिर लेफ्ट में एक किलोमीटर जाना है। उन्होंने बस बोला इस साइड में लेफ्ट दो किलोमीटर, दो किलोमीटर ऐसे थोड़ी जाना होगा, फिर एक किलोमीटर आगे जाना होगा, फिर एक किलोमीटर लेफ्ट साइड जाना होगा, फिर यहाँ से दो किलोमीटर जाना होगा तो एक किलोमीटर राइट में जाना होगा और एक किलोमीटर फिर यहाँ से राइट आना होगा। तो ऐसे हमें करना होगा। मतलब वहाँ पे जहाँ जहाँ पे डायरेक्शन की ज़रूरत होती है, जहाँ जहाँ पे डायरेक्शन अगर होगी तभी हम लोग वहाँ पे उस क्वांटिटी को कम्प्लीटली डिस्क्राइब कर पाएंगे, कम्प्लीटली समझ में समझ पाएंगे, तो उसको बोलेंगे वेक्टर। समझ में आ रहा है? जैसे गाड़ी को धक्का देना है, ओके, गाड़ी को धक्का देना है तो हम लोग गाड़ी को क्या करते हैं, कैसे भी धक्का थोड़ी जैसे साइड में गाड़ी ऐसे खड़ी है तो गाड़ी को इस तरीके से धक्का देकर चलेगा नहीं, हमें क्या करना पड़ेगा, इस डायरेक्शन में धक्का देना पड़ेगा। ओके, सो गाड़ी को धक्का देते वक्त हम लोग जैसे पीछे से आगे की पीछे से धक्का देते हैं आगे के डायरेक्शन में, उसी तरीके से हर जगह पे हर वेक्टर क्वांटिटी में डायरेक्शन होती है, डायरेक्शन वहाँ पे मैटर करती है। तो ऐसा होता है क्या कभी कभी कि स्केलर क्वांटिटी को डायरेक्शन होती ही नहीं और वेक्टर क्वांटिटी को डायरेक्शन होती है, या फिर जिनको डायरेक्शन है वो वेक्टर होते हैं, ऐसा है। चलो हम लोग देखते हैं, अभी हम लोग कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। चलो मान लो मैं यहाँ से पहले चार किलोमीटर गया, ओके, पोजीशन ए से लेके, फिर उसके बाद में फिर से तीन किलोमीटर आगे गया। सो टोटल में कितना चला, टोटल हो गया सेवन किलोमीटर। और मैं फर्स्ट पोजीशन से लेके लास्ट पोजीशन तक, फर्स्ट पोजीशन से लेके लास्ट पोजीशन तक कितना चला, सेवन, मतलब वहाँ पे डिफरेंस कितना है, सेवन किलोमीटर। अभी सेकंड केस में हम लोग क्या करते हैं, चार किलोमीटर आगे गए और तीन किलोमीटर पीछे आए, तो वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, डिस्प्लेसमेंट हुआ वन किलोमीटर। यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, वन किलोमीटर, राइट। अभी हमको हम आगे गए, उसके बाद राइट टर्न लिया, मतलब चार किलोमीटर आगे गए और तीन किलोमीटर राइट टर्न लेके गए, तो वहाँ पे क्या हुआ, हम लोग टोटल सात किलोमीटर ही चले, लेकिन डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ पे, पाइथागोरस से राइट नाइन्टी डिग्री, सो ये हो गया फाइव किलोमीटर।
डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, 5 किलोमीटर। मतलब यहाँ पे हम लोग देखेंगे हर केस में, इस केस में भी, इस केस में और इस केस में, तीनों केस में हम लोग कितना चले, 7 किलोमीटर। लेकिन डिफरेंस क्या है, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हुआ, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हुआ 7 किलोमीटर, यहाँ पे गलती से 1 लिख गया, ओके 7 किलोमीटर, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हुआ 1 किलोमीटर, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हुआ टोटल कितना, 5 किलोमीटर। मतलब डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे अलग अलग है, डिस्टेंस सेम ट्रैवल किया, लेकिन क्या हुआ फिर दो Vectors जो है उनके बीच में एंगल, यहाँ पे एंगल था 0 डिग्री, यहाँ पे एंगल था 0 डिग्री, यहाँ पे एंगल था 180 डिग्री, यहाँ पे एंगल था 90 डिग्री। मतलब हाँ, जैसे जैसे एंगल चेंज हुआ वैसे वैसे उनका आउटपुट चेंज होते गया। ओके, सो ऐसे वेक्टर क्वांटिटीज में, वेक्टर क्वांटिटीज हो तभी वेक्टर होती है, मतलब कोई भी फिजिकल क्वांटिटी तभी वेक्टर होती है जब वो वेक्टर लॉज ओबे करती है, जब वो vector law, vector laws follow करती है। तो वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन यहाँ पे इसने फॉलो किया। अभी एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग करंट का। अभी यहाँ पे करंट है सपोज 5 एम्पियर, यहाँ पे करंट है 4 एम्पियर, तो टोटल कितना हो गया यहाँ पे 9 एम्पियर। हमने डायरेक्शन चेंज की, 90 डिग्री कर लिया, सो ये 5 एम्पियर, ये 4 एम्पियर, सो फिर से आंसर आया 9 एम्पियर। क्योंकि हमें पता है ना वायर्स को हम लोग ऐसे फोल्ड भी कर लेंगे तो भी करंट तो उतना ही रहेगा, करंट चेंज होगा नहीं। यहाँ पे हमने ऐसे एंगल कर लिया, एंगल मोर देन 90 डिग्री कर लिया, अब एंगल कर लिया, तो भी यहाँ पे क्या हो गया, मतलब ये 5, ये 4, ये 9 हो गया। मतलब यहाँ पे क्या होगा, भले ही यहाँ पे करंट को डायरेक्शन हो, लेकिन करंट यहाँ पे एंगल के साथ, मतलब उस दो करंट के एडिशन एंगल के साथ चेंज नहीं हो रही है, तो मतलब एंगल मैटर नहीं कर रहा है, मतलब यहाँ पे vector law of addition current follow नहीं कर रहा है, इसलिए करंट वहाँ पे स्केलर क्वांटिटी होती है। Though it has direction, current is scalar quantity. Current को डायरेक्शन होती है फिर भी वो करंट क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी होती है। मतलब यहाँ पे हमें एक बात पता चलती है कि स्केलर क्वांटिटी को मैग्नीट्यूड होता है, ओके, और वेक्टर क्वांटिटी को भी मैग्नीट्यूड होता है, लेकिन वेक्टर को डायरेक्शन होती ही है, स्केलर को डायरेक्शन नहीं होगी ऐसा नहीं, हो भी सकती है। ओके, मतलब हम लोग यहाँ पे देखेंगे स्केलर और वेक्टर, इसको क्या होता है मैग्नीट्यूड, और क्या होता है यूनिट, इसको भी होता है magnitude, unit and direction, direction भी होती है। ओके, इसको may have direction, may और मे नॉट हैव डायरेक्शन. तो हम लोग उनमें डिफरेंस, इसको भी डायरेक्शन होगी, इसको भी डायरेक्शन होगी, तो डिफरेंस कैसे करेंगे, it does not obey obey vector law, vector law और it obeys मतलब अगर ऐसा होता है स्केलर क्वांटिटी को भी डायरेक्शन है, वेक्टर क्वांटिटी को भी डायरेक्शन है, लेकिन स्केलर क्वांटिटी वहाँ पे वेक्टर लॉज ओबे नहीं करेगी और वेक्टर क्वांटिटी वहाँ पे वेक्टर लॉज ओबे करेगी, जैसे हमने अभी देखा, राइट। इसके एग्जांपल्स हम लोग लिख सकते हैं, distance, mass, time, temperature, current etcetera. से बहुत सारी क्वांटिटीज होती है जो स्केलर होती है। यहाँ पे एग्जांपल्स हम लोग लिख सकते हैं, एग्जांपल हम लोग लिख सकते हैं force, velocity, then momentum, acceleration, torque, ऐसी बहुत सारी क्वांटिटीज वेक्टर भी होती है, राइट। मतलब ये हो गया स्केलर और वेक्टर के बीच में डिफरेंस। ओके, तो स्केलर क्वांटिटी मतलब हम लोग क्या बोलेंगे, the scalar quantity which can be describe by its magnitude only. Okay, जिसको मैग्नीट्यूड से बस हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, डायरेक्शन की जरूरत नहीं, डायरेक्शन उसको होगी तो भी फर्क नहीं पड़ेगा, वैसी क्वांटिटीज को हम लोग बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी। और जो क्वांटिटी को डिस्क्राइब करने के लिए मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों की भी जरूरत होती है उसको बोलते हैं हम लोग vector quantity. Okay, the physical quantity which requires magnitude as well as direction. Okay, मतलब जिसको हमें डिस्क्राइब करने के लिए मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों की जरूरत होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेक्टर क्वांटिटी। ओके, ये हो गया उसके एग्जाम्पल्स। नेक्स्ट है Representation Of Vectors. मतलब जो भी Vectors है हमको उनका स्टडी करने के लिए किस तरीके से उनको रिप्रेजेंट करेंगे, किस तरीके से हम लोग उनको यूज़ करेंगे, वो हमें अभी देखना है। कोई भी अगर वेक्टर होता है, मान लो ए से लेके बी तक मैंने ऐसे लिख लिया, तो ये एरो की लेंथ जो होती है, ये लेंथ उसका होता है मैग्नीट्यूड, और ये एरो क्या इंडिकेट करता है, डायरेक्शन। और इसको मान लो मैं ऐसे लिखता हूँ ए बी, इसको मैं लिखता हूँ ए बी। सो इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, A B vector means vector A से स्टार्ट हो रहा है और बी की तरफ जा रहा है। ओके, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ए बी। ओके, इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं ए बी। और मान लो इसकी लेंथ अगर ए है, इसकी लेंथ अगर ए है, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं ए वेक्टर और ए बार। मतलब ये एरो अगर दिया है या फिर उसमें अगर सिर्फ बार भी दिया है तो इनका इसका मीनिंग वेक्टर ही होता है। ओके, अगर सिर्फ ऐसे लिखा है सिर्फ ए बी, तो इसका मतलब होता है मैग्नीट्यूड।
या फिर मैग्नीट्यूड को ऐसे भी लिखा जाता है। ओके, इसको ऐसे मॉड में लिख दिया, ओके, ऐसे दो लाइंस में लिख दिया, तो उसको बोलते हैं हम लोग मैग्नीट्यूड। मतलब इसका मीनिंग और इसका मीनिंग मतलब क्या है, इसकी जो भी लेंथ रहेगी ए या फिर फाइव यूनिट जो भी होगा वो उसकी रहेगी मैग्नीट्यूड। उसको इसको डायरेक्शन नहीं, this does not have direction and it also does it does not have direction. इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। सो ये होता है Representation Of Vectors. कोई भी वेक्टर अगर हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। अगर मुझे बी ए वेक्टर लिखना है, अगर ये वेक्टर मान लो ऐसा है, ओके, तो बी ए वेक्टर ऐसा होता है। सो ये अगर ये अगर ए बी है तो ये बी ए हो जाएगा, उल्टा भी हम लोग लिख सकते हैं। तो बी ए का मतलब क्या होगा, बी से स्टार्ट होगा, ए पे जाके एंड होगा। एक ए बी का मतलब क्या होगा, ए से स्टार्ट होगा, बी पे जाके एंड होगा। तो ए बी वेक्टर और बी ए वेक्टर दोनों के कैसे रहेंगे, अपोजिट रहेंगे। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे Types of Vectors. Vectors के टाइप्स कौन से कौन से होते हैं, तो उसमें सबसे पहला होता है नल वेक्टर और we can say zero vector. Null vector और जीरो वेक्टर मतलब क्या होता है, जिस वेक्टर का मैग्नीट्यूड जीरो होता है। मतलब कोई ऑब्जेक्ट हमने देखा तो velocity of this object is zero. Velocity तो वेक्टर क्वांटिटी है लेकिन मैग्नीट्यूड कितना है, जीरो, तो उसको बोलते हैं हम लोग जीरो वेक्टर। देन उसके बाद होता है यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर मतलब क्या होता है, जिसकी वैल्यू वन यूनिट होती है, जिसकी वैल्यू वन यूनिट होती है। मतलब कोई भी अगर मान लो हम लोग डिस्प्लेसमेंट देख रहे हैं तो उसकी वैल्यू अगर वन मीटर एसआई क्वांटिटी में अगर हम लोग ले रहे हैं तो वन मीटर है तो यूनिट वेक्टर हो जाएगा। ओके, तो यूनिट वेक्टर कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है उसके बारे में हम लोग बाद में भी स्टडी करेंगे। तो मतलब थोड़ा सा शॉर्ट में बता देता हूँ मैं। अगर ये, ये अगर फाइव है वेक्टर, इस, इसकी लेंथ अगर फाइव है मान लो, इसको हम लोग बोलते हैं A B vector. Okay, so A B vector का मैग्नीट्यूड अगर फाइव है, ओके, तो इसको हम लोग ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये पांच इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करें, इसका वन, इसका वन, इसका वन, इसका वन, और इस वेक्टर को, यूनिट वेक्टर को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ए बी ऐसे कैप। ओके, मतलब जो भी हम लोग बस मैक्सिमम टाइम्स हम लोग सिंगल डिजिट में रिप्रेजेंट करते हैं। इसको अगर हम लोग मान लो ए वेक्टर है तो ए वेक्टर का यूनिट वेक्टर होता है ए कैप। इसका मतलब होता है वन यूनिट, इसका मतलब होता है वन यूनिट। यूनिट वेक्टर मतलब जिसकी वैल्यू वन यूनिट होती है तो उसको कैप से रिप्रेजेंट किया जाता है, कैप से, ऐसे कैप। ओके, देन तीसरा होता है पोजीशन वेक्टर।
पोजीशन वेक्टर मतलब क्या? The vector which gives the position of particular point in Cartesian coordinate system. जैसे हमारा एक्स वाई होता है, अगर ये पॉइंट हमने अगर पी ले लिया तो इस पॉइंट का पोजीशन ओरिजिन से लेके यहाँ पे एक वेक्टर हम लोग ड्रॉ करेंगे, इसको बोलते हैं position vector. So this point O, the O P vector is the position vector of point P. Okay, ऐसे अगर हमने ले लिया ये ओ क्यू क्यू पॉइंट है तो this is the O Q vector is position vector of point Q. अगर ऐसे कोई आर ले लिया हमने तो ओरिजिन से लेके आर तक जो भी वेक्टर रहेगा उसको बोलते हैं position vector of point R. मतलब पोजीशन वेक्टर हमेशा ओरिजिन से स्टार्ट होता है और उस पॉइंट पे जाके रुकता है जिसका हम लोग पोजीशन वेक्टर फाइंड आउट कर रहे हैं। ओके, देन नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इक्वल Vectors. इक्वल Vectors मतलब क्या कि दो वेक्टर इक्वल कब होते हैं? ओके, तो वहां पे दो कंडीशन है, जब उनका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों भी सेम होता है। मतलब अगर दो वेक्टर से जिनका मैग्नीट्यूड मतलब लेंथ सेम है और डायरेक्शन भी सेम है, जिनके बीच में एंगल जीरो डिग्री है, इसको हम लोग बोलते हैं equal vectors. Okay, two vectors are having same magnitude and same direction, that means either they are in same line और they can be parallel to each other, then these two vectors are equal vectors of each other. Okay, then next is opposite vector. Opposite और इसको हम लोग बोलते हैं निगेटिव वेक्टर। निगेटिव वेक्टर कब होता है? मान लो ये ए वेक्टर है तो इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे अपोजिट डायरेक्शन में, तो ये हो जाता है minus A vector. Okay, means two vectors are having same magnitude but opposite direction, same magnitude but opposite direction are known as opposite vectors of each other और negative vector of each other. Okay, मतलब <coughs> उनके बीच में जो एंगल है वो कितना होना चाहिए? 180 डिग्री। उनके बीच में जो एंगल है वो कितना होना चाहिए? 180 डिग्री होना चाहिए। और लास्ट जो है वो होता है रिजल्टेंट वेक्टर। रिजल्टेंट मतलब क्या होता है कि मान लो वहां पे दो या दो से ज्यादा, means when two और more vectors are combining together. Okay, so दो या दो से ज्यादा जो Vectors वहां पे है तो उसके जगह पे बस एक ही वेक्टर अगर हम लोग रिप्रेजेंट कर पाते हैं तो उसको बोलते हैं रिजल्टेंट वेक्टर। रिजल्टेंट वेक्टर मतलब क्या होता है? मान लो एक बच्चा है जो एक ऑब्जेक्ट है, हम लोग स्कूल में ऐसे करते हैं, मस्ती करते ही है कि एक ऑब्जेक्ट को यहाँ पे खींच रहा है और एक ऑब्जेक्ट को यहाँ पे खींच रहा है, एक यहाँ पे खींच रहा है, एक यहाँ पे खींच रहा है। क्या होता है, वो ऑब्जेक्ट थोड़ा सा इस साइड में आ जाता है। मतलब अगर इस ये फोर्स नहीं लगाया, ये फोर्स नहीं लगाया और थोड़ा सा इतना फोर्स लगाया तो भी ऑब्जेक्ट यहाँ पे जाएगा, ऐसा होता है। मतलब कोई भी एक ऐसा वेक्टर होता है जो दो या दो से ज़्यादा वहाँ पे फोर्सेस है उसकी जगह पे वो अकेला काम कर लेता है, उसको बोलते हैं रिजल्टेंट वेक्टर। ओके, इसको हम लोग रिप्लेस, रिप्लेस कर सकते हैं। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लो एक कार है, कार को हमें धक्का देना है, हम लोग तीन दोस्त थे, तीनों को धक्का देना है, एक हंड्रेड न्यूटन दे रहा है, दूसरा हंड्रेड न्यूटन दे रहा है, तीसरा भी हंड्रेड न्यूटन दे रहा है। मतलब तीनों का कंबाइनली फोर्स वहाँ पे कितना मिल रहा है हमें, थ्री हंड्रेड न्यूटन, और तीनों भी तीनों सेम डायरेक्शन में है। अभी एक मस्त जिम से एक मस्त आदमी आया, बॉडी बिल्डर आया, उसने क्या किया, चलो हटो, तीनों भी हट जाओ, और उसने अकेले ने ही थ्री हंड्रेड न्यूटन फोर्स लगा दिया। तो सेम इफेक्ट रहेगा, मतलब जितना फोर्स हम लोग तीनों लगा रहे थे उतना उसने अकेले ने लगा लिया, तो भी गार मूव हो जाएगी। तो ये होता है रिजल्टेंट। रिजल्टेंट मतलब क्या, जितने भी Vectors वहाँ पे दिए हैं उन सब की एडिशन करने के बाद जो उन सबको रिप्लेस करके बस एक ही वेक्टर वहाँ पे रखा जा सकता है, उसको बोलते हैं हम लोग रिजल्टेंट। ओके, सो रिजल्टेंट मतलब क्या होता है, उनकी रिजल्टेंट रिजल्ट होता है वो किसी भी दो या दो से ज़्यादा Vectors को वहाँ पे एडिशन या सब्ट्रैक्शन का रिजल्ट होता है। ओके, सोचो इस तरीके से आज हमने Vectors के कंसेप्ट और उसके बाद में उसके कुछ टाइप्स देखे, रिप्रेजेंटेशन भी देखा। नेक्स्ट Lecture में हम लोग देखेंगे एडिशन ऑफ Vectors, Vectors को ऐड कैसे किया जाता है, उसका मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड आउट किया जाता है, उसकी डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट किया जाती है, हम लोग सब स्टडी करेंगे। ओके, आपने अभी भी इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और हमारी वेबसाइट है W W W dot Quark solutions dot in, जो आप अगर गूगल पे क्वार्क सॉल्यूशंस भी डालते हो तो भी आपको मिल जाएगी, डिटेल में आपको नीचे दे दूंगा। उस वेबसाइट में जाके आप अपना स्टडी मटेरियल भी वहाँ पे देख सकते हो, पूरा का पूरा फ्री स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा। ओके, चलो बच्चों स्टडी करते रहिए, all the best, take care, bye bye.